वाहिगुरु जी का घालसा, वाहिगुरु जी की फते, संगत कईवारी पुछदी है, जदो भी असी पाठ करन बैठ दे हां, सानू उबासियां क्यों ओन दिया हन? सानू कदे कदे नीद भी ओन लग दी है, ऐस तरह क्यों होंदा है? संगत जी सानू नीद ओदो ओन दी है, जद सानू बानी पढ़नाल सकून मिलना शुरू होंदा है, साड़ा मन शांध होंदा है, असी रिलाक्स फील कर दे हां, जी में मन विच चिन्तावा होन, परिशानियां होन, ओदो तो आनू बानी पढ़नाल कदे वी नीद नहीं पर जद तुसी बानी पढ़ना शुरू करदे हो तो आड़ा माइंड रिलाक्स होंदा है तो आनो उबासिया या फिर नींद ओनी शुरू हो जान्दी है ते एक रीजन एवी है कि असी बानी नू सिरफ पढ़ रहे होंदे हां असी गुर्बानी दे मीनिंग दे भी फोकस करना है ते असी पाठ नू बड़े अराम नाल पढ़ना है बहुत ही सलोली करना है ता जो साड़ा मन है और गुर्बानी दे अर्था नाल भी जुड़ सके अते सानू नींद ना आवे ते जेकर ओदो बाद भी तो आनू नींद आंदी है या उबासियां आंदिया हन ता तुसी अपने स्थान थे खड़े हो करके पाठ भी कर सकते हो ते दुजी गल पाठ कर दे समय जेकर मन पटकदा है तरा तरा दे ख्याल ओन दे हन ते तुसी उच्ची उच्ची अवाज व गरफ पाठ वलनू ही त्यान देना है जी ते तांतन बाबा दीब सिंग जी सब दिया चोलियां पर देने कोई भी ऐस दर तो खाली नहीं मुड़ेया कदे किसे नू जल्दी मिल जानदा है ते कदे किसे नू सबर नाल मिलदा है बस आप जीदा परोसा होना चाहिदा है कि बाबा दीब सिंग जी दाता सबनू वंड़ देने बस आप जी ने विश्वास रखना है आप जी दी मनो कामना जरूर पूरी होवेगी सबर रखना है ते बाणी दा पला कदे भी नहीं चड़ना ते संग जी तो आड़ा कोई होर वी सवाल होवे तुसी मैंने कॉमेंट करके एस वीडियो उत्ते पूछ सकते हो तन तन बाबा दीब सिंग जी सरबत दा पला करो जी